Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट सरसों वाली छोटी fish curry की रेसिपी। जो लोग फ़िश के शौकीन हैं वो इस फ़िश का टेस्ट कभी नहीं भूल सकते हैं और हम इसे बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो आइए इसे बनाते हैं। छोटी मछली बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये ली है हाफ के जी चिपुआ फ़िश। बिहार में हमारे साइड इसे चिपुआ फ़िश बोला जाता है, आपके साइड में क्या बोला जाता है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना आप लोग। और इस मछली को मैंने अच्छे से क्लीन करके वॉश कर लिया है। तो यहाँ पे आप चाहें तो छोटी मछली में कोई और भी मछली ले सकते हैं जो आपको पसंद है। वॉश करने के बाद इसमें पानी थोड़ा भी नहीं रहना चाहिए फ्रेंड, अच्छे से निकाल लें। और अभी यहाँ पे मैंने एक छोटी चम्मच नमक ऐड की है, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है और इसे हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। बहुत से लोग जब फ़िश फ्राई करते हैं उसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड नहीं करते हैं, तो इससे जब आप फ़िश फ्राई खाएंगे तो उसमें वो टेस्ट नहीं आ पाएगा फ्रेंड। तो थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर ज़रूर से ऐड करना चाहिए। मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और फिर से इसे अच्छे से मिक्स किया है। यहाँ पे ये सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद हम पाँच से दस मिनट इसे इसी तरह से छोड़ देंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दस मिनट हो चुके हैं। तो अभी हम करेंगे इसे फ्राई। फ्राई करने के लिए मैंने एक कढ़ाई डाल दिया था गैस स्टोव पे, वो गर्म हो चुकी है। तो इस टाइम पे मैंने ऐड किया है पाँच से छः चम्मच सरसों तेल। तो इस फिश को बनाने के लिए सरसों तेल का इस्तेमाल करें, काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। और तेल को अच्छे से गर्म करना है, जो कि अच्छे से हो चुकी है तेल गर्म। तो इस टाइम पे जो फ़िश है उसमें से मैं आधा इसमें ऐड कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा एक साथ ना डालें, नहीं तो फ़िश टूट सकती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ़िश को डालने के बाद एक बार हमें इस तरह से चला लेना है और उसके बाद इस तरह से इसे फैला के इसे दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई रखें। और यहाँ पे तीन मिनट हो चुके थे, तो अभी हल्के हाथों से हमें इसे पलट देना है। फ़िश को हमें बार-बार बिल्कुल भी नहीं चलाना है क्योंकि छोटी फ़िश है तो टूट सकती है। तो बस इसे मैंने दो से तीन बार ही पलटा है और यहाँ पे ये फ़िश फ्राई हो चुकी है। तो अभी हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और यहाँ पे फ़िश को निकालने के बाद जो बाकी के बचे हुए फ़िश थे वो भी मैंने कढ़ाई में ऐड कर दिया है और इसी तरह से इसे भी मैं फ्राई कर लूँगी। और यहाँ पे सेकेंड बैच भी फ्राई हो चुकी है। तो आप चाहें तो छोटे फ़िश को इसी तरह भी इंजॉय कर सकते हैं क्योंकि सारे मसाले इसमें ऐड है तो बहुत टेस्टी लगती है। और अभी मैंने उसी कढ़ाई में चार से पाँच बड़े चम्मच ऑयल फिर से ऐड किए हैं। तो यहाँ पे मैंने सरसों तेल ही लिया है। तेल को हमें अच्छे से गर्म होने देना है, जो कि गर्म हो चुकी है। तो इस टाइम पे मैंने ऐड किया है एक छोटी चम्मच छोटी वाली सरसों। आपके पास अगर पीली सरसों है तो वो भी डाल सकते हैं।
सरसों चटक चुकी थी तो एक बड़ा चम्मच मैंने डाला है लहसुन का पेस्ट, जिसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। ऑयल ज़्यादा गर्म लग रहा था तो मैंने गैस स्टोव को बंद कर दिया है और अभी डाला है दो बड़े चम्मच पीली वाली सरसों का पाउडर, साथ में एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर भी ऐड किया है। साथ में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर। इस रेसिपी में पीली वाली सरसों पाउडर का ही इस्तेमाल करें फ्रेंड। अगर पीली वाली सरसों नहीं है तो छोटी वाली जो काली राई आती है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर पाउडर नहीं है तो बहुत ही आसानी से ये मिक्सर पॉट में पानी के साथ पीस जाता है। और यहाँ पे देखिए इस मसाले को मैंने लगातार चलाते हुए भून लिया है। तो अभी इसमें मैंने ऐड किया है पानी। तो पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है फ्रेंड, क्योंकि छोटी मछली की जो ग्रेवी होती है वो थोड़ी सी गाढ़ी अच्छी लगती है। पानी डालने के साथ ही नमक भी ऐड कर लेना है फ्रेंड हमें, क्योंकि नमक डालने का जो क्लिप है वो मिस हो गया है, लेकिन नमक हमें इसी टाइम पे ऐड करना है। और अभी हमें इसे उबलने देना है। तो यहाँ पे देखें फ्रेंड, एक से डेढ़ मिनट मैंने इसे पका लिया है और अभी जो फ़िश है हम उसमें ऐड कर देंगे। फ़िश को ऐड करने के बाद इसे बहुत नहीं चलाना है आपको, बस इस तरह से हल्के हाथों से फैला देना है। फैलाने के बाद इसे एक से दो मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकने दें। और यहाँ पे दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप इसकी ग्रेवी और फ़िश को देख सकते हैं कि ये कितनी टेस्टी दिख रही है। इसकी ग्रेवी देखें आप कितनी गाढ़ी बनी है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.